सभी लोग अपनी जीवन को बढ़िया बनाना चाहते हैं इस्त्री हो पुरुष हो हिंदू हो मुसल्मान हो सिख हिसाई जहूदी पारसी मनुष मात्र का उद्देश रहता है उसका जीवन अच्छा बने गाटिया जीवन किसी को पसंद नहीं है राबन बाला काम करके भी आदमी चाहता है कि समाज के लोग हमको राम के रूप में देखें तू अच्छा है कोई राबन बनना नहीं चाहता है लेकि द्रभाग्य है कि राबन बाला कर्म को छोड़ना नहीं चाहता है लेकिन जीवन बढ़ियां बने कैसे उसका उपाय क्या है ढ़ंग क्या है तरीका क्या है उसका उपाय तरीका ढ़ंग मानवता की परमहितेशी सद्गुरु कबीर साहब बताते हैं सिटी नहीं मारे तो जाने अच्छा है सिटी मत मारे सद्गुरु कबीर साहब तरीका बताते है कि सभी भाई बहन अपने जीवन को अच्छा कैसे बना लोगे हमारा आपका जीवन अच्छा हो इसके लिए तीन सुत्र हैं स्वास्थ, सम्रिध्धी और सम्मान सबसे पहले भाई बहनों को सोचना चाहिए कि किसी का जीवन रोगी है तो जीवन बढ़ियां है क्या बहुत निकट में प्रस्न है अब उससे भी निकट इसका उत्तर है कि जीवन रोगी अगर हो जाए तो उस जीवन को हम बढ़ियां कहेंगे रोगी जीवन बढ़ियां नहीं होता है स्वस्त जीवन बढ़ियां होता है स्वास्त ही सबसे बड़ी संपत्ती है healthy is health अई अपने बस की बात है अगर भाई बहन ये समझ लें अन्दिर्रे कर लें कि हमको स्वस्त जीवन जीना है जीवन स्वस्थ जी लेगा दूँ और दुसरा है सम्रद्धी सम्रद्धी का मतलब है धन संपदा संपन्नता और तिसरा सूत्र है सम्मान आपका जीवन निरोग हो स्वस्थ हो और सम्रद्ध हो अब आप गरस्त नहीं हो तुलसी ने कहा है कि नहीं दरिद्र सम दुख जगमाहिं दरिद्रता से बरकर के धर्ती पर कोई दुख नहीं दरिद्रता हमारे जीवन नहीं हो संपन्नता हो जीवन और तिसरा है सम्मान जिस समाजिक परिवारिक परिवेश में हम रहते हैं वहां हमको सम्मान मिले इज्जत हो और संवानित जीवन नरक है जिकि भगवान कृस्ने कहा है संभावित चाकर तिर मरना दृतिरी चत्य ते संभावित परिवसों के जीवन में कलंक लग जाना अपजस लग जाना है और संवान का मुह देखना पड़े तुसे मौट अच्छा है तो स्वस्थ जीवन हो, सम्रद्र जीवन हो और सम्मानित जीवन हो इस भौतिक धरातल पर ये तीन मांगें हमारे जीवन की हैं अपने स्रम साधना के द्वारा इन मांगों को अपने जीवन में घटित करना यही हमारी साधना है सभी भाई बहनों को प्रियास करना चाहिए कि जीवन स्वस्त रहे और सम्रद्ध हो जीवन धन संपदा संपन जीवन हो और दिसरा सम्मानित जीवन हो सम्मानित इज्जत के साथ समाज में जीना लेकिन दिरुबुद्धी के कारण इस सब को हम स्वयम खत्रे में डालते जा रहे हैं चुकि दिरुबुद्धी मनुस के जीवन में सबसे बड़ा अभिशाप है इसलिए सद्धुरु कबीर ने तरीका बताते हुए कहा कि कबीर दूर मती दूर करू यह जो भेंट पुजा वाली पेटी है न इसको किनारे कर दीजी इसको सत्संग ने होने देगाई उधरे से उठ करके लोग उस चंदा की पेटी में पैसा डाल देंगे इसको यहां से हटा दीजी उधर कर दीजी एक दिक्कत और होने बाली है दान पेटी में पैसा गिराते हैं तो पेटी को उधर करो हम ही को चरहना शुरू कर दे तो हमको भी उधर कर दो तो तक हम यह बन जाएगा और किनारे कर दीजे भी जो लोग दान देना चाहते हैं उसी पेटी में दान दे दिया करें धेरे से आ करके हला नहीं करें इस सब अच्छाईयों को हम दुरबुद्धी के कारण खत्रा में डालते जा रहे हैं सद्गुरु कबिर देव उसका धंग बताते हैं उपाय बताते हैं तरीका बताते हैं कि सब भाई बहन का जीवन अच्छा कैसे हो जाए कबीर दुर मती दूर करू एक कार्ज करता हुए हां बैठा देजे एक बैठते हैं बहीं बैठे रहे है देखते रहे हैं बता देजो बता देजो तो यो नहीं मांते हूं हमरों हटाईए का छोड़ते हैं अच्छा शांती बनाएं सद्गुरु कबिर देव का इशारा है भाई बहनों से कि कबीर दूर मती दूर करू सारे दुखों का कलेशों का अभाबों का समस्याओं का मूल कारण दूर मती हैं मती कहते हैं बुद्धी को उसमें दूर उपसर लगा हुआ है दूर मने खराग दूर जन तो आदमी है दूर लग गया तो आदमी गया काम से दूर जन होना तो अच्छा नहीं है उतीस्ता से मती है बड़ी अच्छी चीज है और उसमें दूर लग गया तो मती की दूरगती हो गई कबीर दुर्मती दूर करू समस्त भाई बहनों से कबीर का इशारा है कि सबसे पहले भाई बहनों दुर्मती को दूर कर दू अज पूरा समाज दुर्मती ग्रस्त है कल भी मैंने संकेत किया था तमबाकू चाटने वाला आदमी है तो दुर्मती है कि सुमती शराब पीने वाला है दुर्मती है कि सुमती, गुटका गुराखू खाने वाला है तो सुमती है कि दुर्मती, मिलावट बाजी करने वाला है दुर्मती है कि सुमती, जमा खोरी मुनाफा खोरी करने वाला है तो सुमती है कि दुर्मती, घूस ले करके अन्याय करना घूस दे करके अन्याय करवाना दोनों महान पापी है घूस देने वाला घूस दे करके अन्याय करवाता है हाकिम घूस ले करके अन्याय करता है दोनों पापी है घूस लेने वाला जितना पापी है उससे अधिक पापी है घूस देने वाला दुर्मती के कारण ये सारे दोश्मन उसके जीवन में हैं सद्गुरु कबिर देवी इशारा काते हैं कि सबसे पहले दुर्मती को छोड़ दो अकेवल दुर्मती को छोड़ देने से आपका जीवन अच्छा बन जाएगा कैसे अच्छा बन जाएगा दुर्मती आपके पास नहीं रहेगी तो जो खाना चाहिए वही खाओगे जो पीना चाहिए वही पियोगे और जो करना चाहिए वही करोगे ये तीन बातें सही ढंग से आपके जीवन में आ जाए क्या खाना चाहिए क्या पीना चाहिए और क्या करना चाहिए आज यही बिगड़ गई है इस्थती लोगों की हमारा जीवन बिगड़ गया स्वास्त गिर गया आर्थिक विपन्नता आ गई अज समाज में हम और सम्मानी तो हो गए इसके मूल में दुर्मती है एक छोटी सी कहानी कह दो आपनों की समझ में इस पस्थ तया बात समझ में आ जाए कई बार एक घर्टनाओं को आपने सुना है एक बादसा है बिर्बल को कहा कि सराव ले हो सुनिए गजरा बहुत ठीक ढंग से इसको कल ही मैंने हाथ जोर कर निवेदन किया था कि सपा बहुत पुराने जमे से कबीर बिचारों का केंद्र रहा है गढ़ रहा है कबीर बिचारों का गढ़ और केंद्र होते हुए भी अगर किसी कोने से गढ़ करके सराव का बोतल आ गया है तो आप लोगों केंद्र बुद्धी हो कि उस बोतल को उधरे गढ़ का दो गढ़ से बाहर कर दो अगर कहीं भीतर कर लिए हो तो हाथ जोर कर निवेदन सभी भाई बहनों से कहता हूँ उसको निकाल करके बाहर कर दो जड़ी खेरियत चाहते हो तो ना आने बाला समय में एक सराव के चलते सीर पर हाथ दे कर रोने के अलावे और कोई चारा नहीं रहेगा लोगों को आदमी अलपायू हो जाएगा दरिद्र हो जाएगा अभाब ग्रस्त हो जाएगा स्वास्त और अर्थ व्यवस्था गिर जाए उस व्यक्ति परिवार समाज की चारित्री का वस्था कभी ठीक नहीं रह सकती है जिसका स्वास्त गिर गया अर्थ व्यवस्था गिर गई उस व्यक्ति परिवार समाज की चरीत्र व्यवस्था कभी ठीक नहीं रह सकती है दूसर चरीत्र हो जाएगा अई सब दुर्मती के कारण है दुर्मती गरस्थ हो गया बादसा बिरबल से कहा कि शराब लेआ बिनास का पहला सुत्र आ गया जो संपूर्ण बिनास का मुख दर्माजा है किसी सायर ने बहुत बढ़िया कहा है हजारों फूल कम है ये गले को सजाने के लिए फिर से ध्यान दिजिए हजारों फूल कम है एक गले को सजाने के लिए लेकिन एक ही भूल काफी है जिंदगी भर रूलाने के लिए एक भूल आपके जीवन में आजाए तो जीवन भर रोते रोते फुरुसत नहीं मिलेगे देख लिजिए परिनाम एक जगा भूल हो गई बादसा की बुद्धी मारी गई दुरुबुद्धी गरस्त हो गया हूँ बिर्वल से कहा की शराब ले हो बिर्वल बहुत समझदार और इमांदार बिर्वल नह सोचा है कि बादसा की बुद्धी मारी गई शराब पीना चाहता है दुरुबहागी मुझ से ही सराब माना चाहता है अगर मैं शराब लाकर दे दूँ तो मैं इमांदार नोकर नहीं हूँ तुकि सकिंग सखा साधुनसास्ति जोधिपम वह सखा किस काम का जो अपने मित्र को वह नोकर वह अनुगामी वह आदेश पाल किस काम का जो अपने मालिक को उचित सलाह नहीं देता हूँ उचित सलाह देने वाले को मित्र कहा जाता है कुपथ में से हटा कर सुपथ में लगाने वाले को मित्र कहा गया है राम जी ने कहा था सुग्रीव से कि सुग्रीव कुपथ निवारी सुपंथ चलावा गुण प्रगट यब गुण ही दूरावा कुपफ से हटा करके सुपथ में लगा देता हूँ, और सारे दुर्गोनों को मिटा करके जीवन में सद्गुन का संचार कर देता हूँ भर्थरी ने कहा था पापान निवारयति जो जयते हिताया गुह्यंच गुहति गुणानी प्रकटी करोति आपद गतंच नजहाच देदाति काले सनमित्र लक्षण में अउप्रवदंति संता हूँ जो पाप से निवारन करता हूँ, पूनि कर्म में निवजित करता हूँ सद्गुनों को प्रकाशित करता हूँ, आपत ग्रस्त हो जाने पर, जो तनमं, धं से सहयोग करता हूँ, छोडता नहीं हुँ, उसे सनमित्र कहते हैं साध्रू संत से बर करके हमारा मित्र दूसरा कोई नहीं है सद्गुरु कबिर ने कहा कि सोई हित बंध मोही मन भावे अज्यात कुमारग मारग लावे कुमारग में जाते हुए लोगों को बचा करके जो सुमारग में लगा दे वही तो हितेसी है, वही तो मित्र है गली-गली में घुम करके संतों की टोली यही काम कर रही है कैसे द्रिवसन मुक्त जीवन आदमी जीए कैसे नसा मुक्त जीवन जीए कैसे बेविचार से भरस्टा चार से मुक्त जीवन जीए कैसे मात्री, पित्री, भग्त, मुर्ण जीवन जीए, प्रेम का जीवन जीए, सरद्धा का जीवन जीए, सदाचार का जीवन जीए, यही तो संत्मात्माओं का उद्देश है बिरवल न सोचा है कि बादसा की बुद्धी मारी गई हमसे सराब मंगबा रहा है अगर सराब लाकर दे दू तो मैं इमानदार नोकर नहीं हूँ अशराब लाकर नहीं देता हूँ तो नोकरी मारी जाएगी बड़ा धर्म संकट है न लाते बनता है न इनकार करते बनता है बिरबल चला गए आदिस मानना था जिरा गौर से सुनिएगा अब परिनाम को समझेगा फिर संकल्प ले लिजिए कि आगे अगर ये काम कर रहे थे तो अब नहीं करना दुरगतियों का मुह देखना पड़ेगा बिरबल चला गया अशराब मंड़ी में गया शराब ले लिया बादसा का आदेश है आदेश पाम करना है शराब ले लिए उसने बैठाली जेन को महाले देदीजे कुरसी एक्षब कुरसी देदीजे शराब गया बिरबल सराब ले लिया इंथाव विवेकवान सोचा कि सराब अकेली रहती नहीं है इसका कोई सहयोगी होता है वो दिमान था जोगे राह चलते हम देखते हैं सड़क के किनारे तारी बेचने वाला लोग होता है तो अकेले तारी नहीं बेचता है बगल में उसका चखना भी होता है पहले चखना लेता है वो रास्ता बनाता है तब तारी देता है धर से रास्ता बनाने वाला चखना होता है बिरवल न सोचा कि शराव अकेली रहेगी नहीं तो शराव तो ले ली उसने उसके बाद मांग समंडरी में गया और एक पॉंड मांग से ले लिए बिरवल न सोचा कि अब अध्याय पूरा हो गया शराव मांगा था और उसका सहयोगी एक तॉंड मांग से ले लिए शराब और मांग से लेकर के आगे बढ़ा तो विरवल सोचता है कि जैसा खाऊन वैसा बने मन यह तमोगुणी शराब और मांग से का सेवन करेगा तब इसके अंदर स्यक्स का उभार होगा कामुकता उभरेगी तब यहाथ पर पटकेगा तो हमको फिर बजार आना पड़ेगा यह कही बार सब काम करते चलें बुद्धी मानी यही है विरवल न सोचा कि पिएगा सराब खाएगा मांग से आई है रजोगुणी तमोगुणी चीज तब कामुकता उभरेगी तब यहाथ पर पटकेगा तिस समस्या के निवारन के लिए एक अफसरा को साथ में ले ले जिसको आज की भाषा में वेस्या कहते है मंड़ी बदल दिया चला गिया वेस्या मंड़ी में और एक वेस्या को भी साथ ले लिए का कि अब अध्याय पूरा हो गया शराब की बात थी शराब ले लिए उसका सहयोगी मांग्स ले लिए सराब मांग्स सेवन करने से उपद्रव खड़ा होगा उसके प्रसमन के लिए वेस्या ले लिए काम ठीक हो गया सराव मांगस बेस्या को लेकर की विर्वल चला दो-चार कदम आगे गया है तो फिर कहता है भूल हो रही है पिएगा सराव खाएगा मांगस उपद्रव खरा होगा उसके प्रसमन के लिए बेस्या है जिए भोग तो रोग को जनम देता है भोगे रोग भयम इस भोगी को पकड़ेगा सबसे पहले एर्ड हिरदय रोग पकड़ेगा ऐसे अहार बिहार से खून जाम होगा तो गठिया रोग पकड़ेगा तद हमको फिर आना पड़ेगा तो अच्छा हो कि एक फिजिसियन को भी साथ में ले लेते हैं एक दुरबुद्धी आपको कौन-कौन घाट का पानी पिला रही हजरा गौर किजिएगा अब मानबता कि परम हिते इसी सद्गुरु कबिर साब के इसारे पर ध्यान दीजिए कि कबिर दुरमती दूर करू बिरवलन सोचा है कि भर्थरी ने कहा है कि भोगे रोग भयम भोग रोग को जनम देता है इसलिए सारे भाई बहन भोगबादी नहीं बन करके योगबादी बनो योग में जीवन है, योग में स्वास्त है, योग में सफलता है, योग में शांती है योग सारे सुखों का केंद्र है फिजिसियन को साथ में ले लिए का किया भोग है शराब है सहयोगी मांस है दोनों का सेवन करेगा उपद्रव खरा होगा उसके प्रसमन के लिए वेशिया है पकड़ेगा रोग तो डॉक्टर हो ही गया उता ध्याय पूरा हो गया कुछ दूर आगे गया कहा फिर भूल रह गई डॉक्टर जाएगा इलाज करेगा तो लिखेगा दवा तो तो उनको फिर आना पड़ेगा एक दूर दवा से काम चलेगा निस अभागा को तो अच्छा हो कि एक मेडिकल हॉल को भी साथे ले लेते हैं लोट कर गया एक मेडिकल हॉल को निमंतरन दिया कि सब दवा ये टीचिया भार कर चलो एक दूर दवा से काम चलने वाला नहीं है मेडिकल हॉल भी साथ हो गया अब शहर से निकलने निकलने पर हभीरवल सोचा कि फिर भूल रह गई डॉक्टर मेडिकल हॉल जा रहा है दवा करेगा कोई जरूरी है कि किसा सफले हो जाए अच्छे किसा कहीं सफल नहीं हुई तब अच्छा होगी कफ़न भी लेगी लेते हैं कपड़े मंड़ी में गया और कफ़न ले लिया अब शहर से बाहर हो गया सराव है मांस है बेस्या है फिजिसियन है मेडिकल हॉल है कफ़न है जब दरबार के निकट पहुँचा कहा फिर भूल रह गई कफ़न तो ले लिया है कफ़न कस देंगे हूं यह उठाने के लिए चार कंधा कहां से लाएंगे अब पीछे में कमशकों दो-चार सु आदमी स्री राम नाम सत कहने वाला हो तो गया गउं में अब पूरे गउं को निमंत्रन दे दिया कि चलो कलके बाद साब मेरी कलो कलके मर ले याने मरे कि तैयारी में लाग लग चाँ यह है दुरुमती का दूस्पणिनाम रोग दर्जरता मौत को भी सामने ला देने वाली इद्र बुद्धी है सो दूस्पणि को आमंत्री दे करके ले चला दरबार मजे से पहुँचता है बिर्वल जानसान देखा का बिर्वल आगे का भला आप का आदेश के से तिक ढ़ी डिगेगा का माल बहुत बढ़ियां लाय हो कर क्या हीं तो हिंदुस्तान का दिरॉभाग यहे जो हाइस टॉंडर का होता है व्हों पिता है है बढ़ियां माल जिसका इस्टंडर लो है उन सरल का महुआ वला पीता है जी जिसका इस्टंडर हाय हो तो भरंडी पर हाथ फिरता है जिसका इस्टंडर लो है विचर लेला मजनू बीरी पीता है जिसका इस्टंडर जरा सक नहीं मुक्षिया सरपंच समीती और विधायक हो गया तो पनमान पीएगा हो तो इजित बड़े बुद्धिमान हो काही एक पॉंड मांग्स ले आएं कहा कि अब तुम्हारा प्रोग्रेस हो जाएगा बड़े बुद्धिमान हो तुम काही भगल में खड़ी कौन है का सराप पियोगे मांग्स खाओगे मादकता उभरेगी तो उसके प्रसमन के लिए बेसिया ले आएं तो तो बाद साल कुरसी छोड़ दी खुशी के मारे इतने में नजर पर गई हूँ आला पर तो दिमाज में ताला लग गया इसका का बिरवली कौन है करके डॉक्टर नहां है डॉक्टर करके ता और स्वामी रंजीत जी कामें यहन के ला कि डॉक्टर के पास जैग परता तू डॉक्टर के निमंतरन देलो डॉक्टर को तुम निमंतरन दिये हो आज भारत के लोग निमंतरन भेजता है कि ऐ कैंसर दरवाजा हम साफ कर दिये हैं बीड़ी पी करके सराब पी करके दुरुबसन करके चले ओ मेरे पास आज किनसर एक आम रोग होता जा रहा है आजसे पचीस बरस पहले जिस रोग का नाम नहीं था वो रोग जो आदमी को ज़ा कहीं टेटर हुआ क्या हुआ तो चालिस बरस से पहले किसी को मध मेरे नहीं होता था आज कितना आदमी है जितना आज जितनी माताएं हमारे पास पहुँटी है की भला करके गुरगी चबा पकरने चबा हो भागले चीनी हम रहा का डाक्टर है तो जतना बैलुन की तरह मांग सराव विस्या को दे करके फूला था डाक्टर की नाम सुनते ही पचक करके नार्मल हो गया तो कि डाक्टर का वही रस्ते पकड़े होता अकाही अटेची वाला है का मेडिकल हॉल है अकाही बगल में क्या है बिरवल काही अंतिम पॉइंट है का क्या है बिरवल को हो ने करके कफनों ने ने लिया या अकाइद दूसा आदमी हसेड़ी काहे किलिए काहा राम नाम स्थ कौन कहेगा एक दुर्मती के कारण इतनी दुर्गतियों का सामना करना पर रहा है दोगे भगवान को दोश दोगे भाग को दोश की भाग में यही लिखा हुआ है किसी के भाग में रोग नहीं लिखा है किसी के नसीब में रोग नहीं है किसी के नसीब में दरिदरता नहीं है किसी के नसीब में अपमान नहीं है बस केवल जीवन जीने का धंग बिगर गया दुरमती के कारण रोग भी पहुँच गया दरिदरता भी पहुँच गई और बेईजती और सम्मान का भी सामना करना पड़ गए